इस वीडियो में हम बात कहने वाले हैं कि अगर आपको इस तरीके से इश्यू दिखाया देता है आपके इसी भी सेटप को इंस्टॉल करता है टाइम देर इस नौट इनफ इस पेस ओन दिस्क तो यहां पर हमें क्या करना चाहिए उस सिच्वेशन में यह मैं आपको बताने वाला हूं तो वीडियो को आप पूरा शरूर देखेगा तो यहां पर रन करते हैं तो उसका प्रोपर प्रोपर मैं रहते हैं जो एक्स्टैक्ट करने के लिए होती है मैं जी साइस तो वह तो काम नहीं करती है लेकिन होती है अच्छी कासी तो उस सिच्वेशन में अगर हम 8GB कर रहे हैं तो सोलर जी भी कम से कम हमारे पास इस पेस होना ज़रूरी है तो मैं इंपोर्टेंट थि यह सकता है अब मैं इसको जो है एक्सपोलट करके आपको दिखाता हूं and export गरोंगा जब इसका solution करूँगा तो धियान से देखेगा और जहेशनी यहां पर एक सेट आप है इसको हम इंस्टॉल करें डिके इसको ब्राउस करते हैं प्राउस्कर हम जो है यहां पर करने पार ह सबसे पहले तो यहां पर यह वाली अगर अपने कभी इसको पेस्ट कर रखा हुआ तो ऐसा लिखावाएगा एंड उसके बाद जब आप इसको सेट अप करेंगे अगर इसकी स्टोरेज जाने लाग होगी उसके अंदर तो चले जाएगी अदर्वाइस जहां पर भी फेल होनी है और यहां पर इस पर जाना है और यहां पर एक आदी फाइल को यहां पर डिलीट कर देना है जैसे कि मैं आपर किसी फाइल के अंदर जाता हूं और एक इसको डिलीट कर देता हूं तो यहां से थोड़ी सी आगे भी चलेगी जैसे हम इस पर टिक करते हैं और इसे यहां से डिलीट कर देते हैं अब यहीं पर मैं यह वाला एक्स्रेक्शन भी खोल लेता हूं रिट्राइ करता हूं रिट्राइ करने के बाद यह थोड़े सी और आगे बुचलेगी जित्ते मिलेगी अगर नहीं मिलेगी तो यहीं पर यह स्टोप हो जाएगे ठीक है और अगर इतने ही में यह पूरी जानी होगी तो यह कंप्लीट हो जाएगी दिखिए बिल्कुल स्टोरेज का इशू रहता है जब भी आप इस प्रोसेस को करें तो इस टोरेज अपनी कम से कम खाली रखेगा जादा से जादा और फिर आपको यह दिखकत देखने के लिए नहीं मिलेगी तो यह प्रोसेस रहता है इसका सिंपल सा अगर वीडियो अच्छी लेगी हो तो लाइक कर दीचेगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीचेगा